Hello students of eighth standard, history का lesson 8 Civil Disobedience Movement अब हम देख रहे हैं। इस लेसन को स्टार्ट करने के पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे बहुत सारे बच्चों का फ़ायदा हो सके। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। After the resolution of complete independence was passed in the Lahore session, Mahatma Gandhi decided to launch the civil disobedience movement. Before beginning this movement, Gandhiji put up various demands in front of British government. One of the important demand was to cancel the salt tax and monopoly of British government for manufacture of salt. But because the demands of Gandhiji were rejected by government, he decided to launch Satyagraha all over India by breaking the Salt Act. तो जैसे कि हम देखते हैं कि एक रिजोल्यूशन कंप्लीट इंडिपेंडेंस का लाहौर सेशन में पास किया गया। महात्मा गांधी जी ने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट करने का प्रोग्राम बनाया। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जिसे हम स, बिल्कुल सविनय मतलब आ, बिल्कुल आदर से डिसोबीडियंस जिसे अवज्ञा बोल सकते हैं, जबकि हम उन चीज़ों को नहीं आ, आदर सहित हम किसी जिन चीज़ों को नहीं मानेंगे, ऐसा एक मूवमेंट, ऐसा एक आंदोलन जिसे हम सविनय अवज्ञा आंदोलन स्पष्ट हिंदी में हम बोल सकते हैं। मतलब हम आ, बिल्कुल हिंसा नहीं करेंगे, लेकिन हमें जिन चीज़ों को नहीं मानना है हम नहीं मानेंगे, ऐसा एक आंदोलन, ऐसा एक मूवमेंट था ये। तो इसके पहले गांधी जी ने कुछ डिमांड्स थी जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के सामने रखी। उसमें से एक डिमांड थी कि सॉल्ट टैक्स जो है वो पूरी तरह से हटाया जाए और ब्रिटिश गवर्नमेंट जो सॉल्ट को मैन्युफैक्चर करती है वह भी पूरी तरह से बंद किया जाए, क्योंकि यह राइट सिर्फ ब्रिटिश गवर्नमेंट के पास ही था कि वह सॉल्ट को प्रोड्यूस करेगी। तो यह गांधी जी को यह बात, गांधी जी को ही क्या हमारे देश के साधारण नागरिक को भी यह स्वीकार नहीं था कि नमक पर भी टैक्स लगाया जाए, उसे भी महंगा बेचा जाए, या फिर प्रोड्यूस करेंगे भी तो ब्रिटिशर्स ही करेंगे, तो यह कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं था। तो ऐसे समय में गांधी जी ने सत्याग्रह करने का निश्चय किया जिससे कि सॉल्ट एक्ट को तोड़ा जा सके। ये देखिए यहाँ पर दांडी मार्च का हमें चित्र दिया गया है। Salt is an important ingredient of the food of common people, hence it was unjust to impose tax on an essential commodity like salt. Therefore Gandhiji started the salt satyagraha. अब ये सॉल्ट जो है बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट है, मतलब पुअर लोग भी बेचारे एटलीस्ट नमक किसी भी चीज़ में डालकर खा सकते हैं और दूसरी चीज़ें ना भी मिले तो चलता है, क्योंकि हमारे देश में बहुत गरीबी थी। तो गांधी जी का ऐसा मानना था कि एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है हमारे खाने की, अगर उस पर ही टैक्स लगा दिया गया है तो यह बहुत ख़राब चीज़ है। तो मतलब ये तो किसी भी चीज़ लोगों के लिए मतलब।
लायक नहीं है, इसलिए सॉल्ट सत्याग्रह करने का आ, कोशिश की गई। सॉल्ट सत्याग्रह वॉज सिम्बॉलिक। ये सॉल्ट सत्याग्रह तो एक मतलब एक सिम्बॉल था, एक सिम कि ठीक है भाई हम, लेकिन एक्चुअल आंदोलन हमें ब्रिटिशर्स को पूरी तरह से यहाँ से भगाने का था। The extensive objective behind it was to break the oppressive and unjust laws of British government through peace and satyagraha. तो एक्चुअली उसका एम क्या था कि जो भी अनजस्ट लॉ ब्रिटिश गवर्नमेंट कर रही है हमारे देश में, उसको पूरी तरह से हटाया जाए, इवन ब्रिटिशर्स को भी हमारे देश से हटाया जाए। Gandhi ji chose Dandi, a sea shore in Gujarat, to begin the salt satyagraha. Gandhi ji ने दांडी जो गुजरात के किनारे में, गुजरात के जो समुद्र के किनारे में बसा हुआ है, उस जगह को चुना जहाँ पर सॉल्ट सत्याग्रह होना था। On twelfth March 1930 Gandhi ji set out from Sabarmati Ashram with 78 followers for launching the salt satyagraha. तो 12 मार्च 1930 को गांधी जी वहाँ से साबरमती आश्रम से निकले, जिसमें 78 लोग उनके साथ में थे और यह सब लोग सॉल्ट सत्याग्रह के लिए निकल पड़े। Distance was approximately 385 kilometer was covered on foot and Gandhiji delivered speeches in the villages on the way. तो उनका प्रोग्राम ऐसा था कि यह जो अंतर था साबरमती आश्रम से दांडी तक का 385 किलोमीटर का था, जिसमें यह लोग पैदल चलने वाले थे और बीच-बीच में जहाँ भी जो भी गांव या कुछ जो भी जगह आएंगी वहाँ पर गांधी जी स्पीच देने वाले थे, ऐसा इनका प्रोग्राम था। Through the speeches Gandhi ji appeal to the people to be fearless and join the civil disobedience movement. और इसके माध्यम से, इस सत्याग्रह के माध्यम से गांधी जी हर एक लोगों को जगाना चाहते थे कि वह भी इस सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का भाग बने और फियरलेस हों, बिल्कुल निर्भय हो जाएं। Due to Gandhi ji speeches, message of civil disobedience movement spread everywhere and a favourable atmosphere was created. अब गांधी जी के भाषण के और मैसेज की वजह से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो है बहुत जल्दी सभी जगह फैल गया और उसको एक अच्छा सा एटमॉस्फेयर, वातावरण मिला। On fifth April 1930 Gandhi ji reach Dandi. अब फिफ्थ अप्रैल 1930 को गांधी जी दांडी पहुंच गए। On six April Gandhi ji broke the salt act by picking up the salt laying on the sea shore of Dandi and the civil disobedience movement started all over the country. और इस तरह से सिक्स अप्रैल को गांधी जी ने सॉल्ट एक्ट को ब्रोक किया और थोड़ा सा जो सॉल्ट था वह समुद्र के किनारे से हाथ में उठाया और इस तरह से सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट स्टार्ट हो गई पूरे देश में।
द पेशावर सत्याग्रह क्या था वो अब हम देखेंगे। In the North West Frontier Khan Abdul Ghaffar Khan was the most loyal follower of Mahatma Gandhi. उसी समय में नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पर खान अब्दुल गफ्फार खान थे, वह एक लॉयल और बहुत ईमानदार ऐसे गांधी जी के, महात्मा गांधी के फॉलोअर थे। He was also known as Frontier Gandhi जिन्हें फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जाना जाता था। He had founded the organisation called Khudai Khidmatgar. उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई थी जिसका नाम खुदाई खिदमतगार रखा गया था। On 23 April 1930 he started Satyagraha at Peshawar. और उन्होंने पेशावर जो आज पाकिस्तान में है वहाँ पर 23 अप्रैल 1930 को उन्होंने, उम, सत्याग्रह स्टार्ट किया। The town was in the hands of Satyagrahis nearly for a week. The British government gave orders to Garhwal Regiment to carry out open firing on the Satyagrahis. तो ऐसे समय में जब उन्होंने, अ, सत्याग्रह चलते हुए एक वीक हो रहा था तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कर-, अ, जो गढ़वाल रेजिमेंट थी उनको बिल्कुल, अ, बंदूक से फायरिंग करने का, अ, ऑर्डर दिया कि जो भी ये सत्याग्रहीज हैं उनके ऊपर तुम बंदूक डायरेक्टली चलाओ। But Chandra Singh Thakur, an officer of Garhwal Regiment, refused to open fire. लेकिन उस समय जो वहाँ का ऑफिसर था गढ़वाल रेजिमेंट का, चंद्र सिंह ठाकुर, वो तो वो उन्होंने मना कर दिया कि हम बिल्कुल ओपन फायरिंग नहीं करेंगे। He was court martial and was given a severe punishment. तो उसने जब इनकार कर दिया ओपन फायरिंग के लिए, अ, सत्याग्रही पे, तो फिर उसे कोर्ट मार्शल किया गया और उसका और फिर उसे, अ, बहुत पनिश किया गया। तो यह क्वेश्चन आपको पूछा गया है कि, अ, कोर्ट इसका चंद्र सिंह ठाकुर जो थे, अ, उनको, अ, उनका कोर्ट मार्शल क्यों किया गया और उनको पनिशमेंट क्यों दी गई। तो उसका आंसर क्या है कि जब ये सत्याग्रही पेशावर में आंदोलन कर रहे थे उस समय, अ, जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने डायरेक्टली इस गढ़वाल रेजिमेंट को ओपन फायरिंग का आदेश दिया, लेकिन जो यह रेजिमेंट के ऑफिसर थे चंद्र सिंह ठाकुर, उन्होंने मना कर दिया, जिसकी वजह से उन्हें को-, उनका, उन्हें कोर्ट मार्शल किया गया और उनका सीवियर पनिशमेंट उन्हें दिया गया। The British government found itself in a difficult situation due to the satyagraha launched by Mahatma Gandhi. On 4th May 1930, Gandhi ji was arrested. तो जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने देखा कि ये सत्याग्रह तो और यह आंदोलन जो है वह तो महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया है, वो बढ़ता ही जा रहा है, तो उन्होंने फिर फोर्थ मई को गांधी जी को अरेस्ट कर लिया। Suppressive measures were undertaken all over the country and there was protest all over the country due to the arrest of Mahatma Gandhi. तो जैसे ही खबर मिली सत्याग्रही को और तो कि महात्मा गांधी को अरेस्ट कर लिया गया है, तो उन्होंने भी फिर, अ, सारे लोग बहुत असंतुष्ट हो गए और उन्होंने फिर, उम, फिर से आंदोलन करना शुरू कर दिया।
सोलापुर सत्याग्रह क्या था? The mill workers were on the forefront in the Solapur Satyagraha. अभी जब सत्याग्रह का आंदोलन चल ही रहा था तो सोलापुर के जो लोग थे, वर्कर्स थे, वह भी बिल्कुल फोर फ्रंट पे लड़ रहे थे। On six May 1930 hartal was observed in Solapur. Solapur में सिक्स मई 1930 को हड़ताल की गई। A huge procession was organised in Solapur. Solapur में एक बहुत बड़ा एक ऐसा जलसा, जुलूस निकाला गया और द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के orders of firing on the procession. तो जो भी जुलूस धीरे धीरे चल रहा था उनके ऊपर जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने थे उन्होंने डायरेक्ट फायरिंग का आदेश दे दिया। Many volunteers along with Shankar Shivdare died in the firing. और जब इस फायरिंग में बहुत सारे वॉलंटियर्स भी मारे गए जिनमें शंकर शिवदारे नाम के एक वॉलंटियर भी थे। As a result, people started attacking police stations, railway station, court, municipal buildings, etc. तो लोग फिर चिढ़ गए इस फायरिंग से और उन्होंने police station, railway station, court जो थे उस पर अटैक करना शुरू कर दिया। म्यूनसिपल बिल्डिंग्स थे उन पर अटैक करना शुरू कर दिया। The government declared martial law and the agitation was suppressed. Those who took lead in this movement such as Mallappa Dhanshetti, Shri Krishna Sarda, Kurban Hussain and Jagannath Shinde were hanged to death. तो गवर्नमेंट ने ऐसे समय में मार्शल लॉ डिक्लेयर कर दिया और जो भी लोग उन्हें दोषी लग रहे थे जैसे कि मलप्पा धन शेट्टी थे, श्री कृष्णा सारडा, कुर्बान हुसैन, जगन्नाथ शिंदे, इनको मतलब मौत की सज़ा दे दी गई। यहाँ पे देखिए उनके पिक्चर्स यहाँ पर दिखाए गए हैं। ये सब ऐसे हमारे देशभक्त थे। अब धारासना सत्याग्रह क्या था? The Satyagraha at Dharasana in Gujarat was led by Sarojini Naidu. अब सरोजिनी नायडू जो थी उन्होंने भी यह सत्याग्रह धारासना जो गुजरात में था वहाँ पर शुरू किया। तो यह जो सरोजिनी नायडू थी वह भी बहुत अच्छी देशभक्त, बहुत बड़ी देशभक्त थी। The police sorry lathi charge on the satyagrahis who came forward to break the Salt Act. तो जो भी सॉल्ट एक्ट तोड़ने के लिए आगे आता था पुलिस उन पर लाठी चार्ज करती थी। The Satyagrahi silently tolerated and the blows of the lathi. और जो सत्याग्रही जो थे ना बेचारे सिर्फ लाठी खाते थे, क्योंकि महात्मा गांधी ने क्या बोला था कि हमें हिंसा नहीं करना है, अहिंसा से ही हमें सत्याग्रह करना है। तो मोस्टली अगर आपने गांधी जी पर बनी हुई जो मूवी है वो देखी होगी तो उसमें यह पूरा आंदोलन हमें दिखाया गया है। तो अगर आपको मौका मिले तो आप यह मूवी सब ज़रूर देख सकते हैं। When they were taken away for medical aid, another batch of satyagrahis came forward to replace them. तो एक जो टोली आगे आती थी उन पर लाठियों से उनकी पिटाई की जाती थी, फिर उन्हें उन लोगों को जो वॉलंटियर्स होते थे वो उठाकर अस्पताल ले जाते थे। फिर दूसरा जो दूसरी जो टोली रहती थी वो आगे आती थी, उन पर लाठी चार्ज होता था। इस तरह से यह सत्याग्रह चल रहा था। And This continued endlessly, ऐसा बहुत समय तक चलता रहा क्योंकि बहुत सारे लोग इसमें जुड़े हुए थे। In Maharashtra salt satyagraha took place at Wadala, Malvan and Shiroda. तो महाराष्ट्र में भी यह, अ, वडाला, मालवन और शो-, शिरोडा इन जगहों पर सत्याग्रह किया गया। Where there were no salt pans the forest laws were broken. जहाँ पर, अ, नमक वाला सत्याग्रह या सॉल्ट पैन नहीं थे, जहाँ पर नमक बनाने की जगह नहीं थी, वो तो ऐसे जगहों पर जो फॉरेस्ट के, जो जंगल के कानून थे उनको तोड़ने का प्रयास किया गया। There were jungle satyagraha at Bilashi, Sangamner, Kalwan, Chirner and, uh, Pusad in Maharashtra. तो ऐसे कुछ महाराष्ट्र में जगह थी जैसे बिलाशी है, संगमनेर है, कलवन है, चिरनेर है और पुसद, ऐसी जगहों पर भी क्या किया गया कि जंगल सत्याग्रह किया गया। The tribal people also took part in the satyagraha in large numbers. अब इस जंगल सत्याग्रह में बहुत सारे जो आदिवासी लोग थे उन्होंने भाग लिया। Sacrifice of Bapu Genu. In Mumbai there were was agitation against foreign goods. The vehicles transporting foreign goods were obstructed. अभी देखिए मुंबई में भी यह सत्याग्रह कैसा हुआ कि लोगों ने जो फॉरेन गुड्स थे उनको उनका, अ, त्याग करना शुरू किया और उनके विरोध में आवाज़ कर, अ, उठाना शुरू किया। तो जो भी व्हीकल्स, जिन वाहनों में यह, अ, माल इंग्लैंड से हमारी कंट्री में आता था, उनका, उनका जो है, अ, बहिष्कार किया गया, मतलब उनको ना लें ऐसा, अ, मतलब लोगों ने, अ, अपोज किया उस चीज़ को। तो Babu Genu said a mill worker from Mumbai was in forefront in this movement. तो बाबू गेनू जो था एक वर्कर था मुंबई में, वो इस मूवमेंट में बहुत आगे था। A truck carrying foreign goods safeguarded by the police came in front of Bapu Genu. To stop the truck he lied down on the road. Police threatened him but he did not move from his place. Finally he was crushed under the truck. Bapu Genu gain martyrdom. तो देखिए कि बाबू गेनू जो थे वो एक वर्कर थे मिल के, लेकिन जैसे कि फॉरेन गुड्स हमारे देश में आ गया था जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों का रोजगार मार खा रहा था और ये जो फॉरेन गुड्स थे वो हमको बहुत बड़-, मतलब ज़्यादा कीमत पर अवेलेबल कराए जाते थे, जिससे लोगों, लोग नहीं खरीद पाते थे, तो गरीबी और भी बढ़ रही थी। तो ऐसे समय में लोग बहुत असंतुष्ट थे। उसमें से ये बापू गेनू थे जो वर्कर, उन्होंने फॉरेन गुड्स का, अ, क्या किया, विरोध किया। तो एक ट्रक जो पूरे फॉरेन गुड्स से भरकर आ रहा था, तो, अ, बाबू गेनू उस ट्रक के आगे लेट जाते हैं। तो वहाँ पर पुलिस उन्हें हटाने की बहुत कोशिश करती है, लेकिन वो वहाँ से हटे नहीं क्योंकि वो एक सच्चे देशभक्त थे। तो ऐसे समय में जब वह नहीं हटते हैं तो वह ट्रक उनके ऊपर से चला दे, चला दिया जाता है, जिसमें के नीचे वह आ जाते हैं। तो इस तरह से वह शहीद हुए। तो इस तरह से हमारे देश में बहुत सारे स्वतंत्रता सेनानियों ने अपने प्राण गंवाए।
Features of civil disobedience movement. अब यह सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट जो था उसके क्या-क्या फीचर्स थे, क्या-क्या विशेषताएं थी। All the movements till now were limited only to urban areas, but this movement became a nation wide movement. People from rural, rural areas registered their participation. तो बहुत सारे जो मूवमेंट्स हुए थे अब तक के, वह सिर्फ अर्बन एरियाज मतलब शहरों तक सीमित थे, लेकिन इस मूवमेंट में, अ, पूरे देश भर के गांव के लोग भी अपने आप को यहाँ पे आंदोलन में उन्होंने पार्टिसिपेशन किया और इस, अ, आंदोलन में भाग लिया। Women also took part in large numbers. Kasturba Gandhi, Kamla Devi Chattopadhyay, Avantika Bai Gokhale, uh, Lilavati Munshi, Hansaben Mehta led the Satyagraha. तो ऐसे समय में जो वुमेन थी हमारे देश में, अ, तो वह भी पीछे नहीं रही, जिनमें कि कस्तूरबा गांधी, कमला देवी चट्टोपाध्याय, ऐसी बहुत सारी महिलाएं थी जिन्होंने सत्याग्रह में भाग लिया। This movement was based on complete non violence. ये जो मूवमेंट थी पूरी तरह से अहिंसावादी थी, जिसमें कि वॉयलेंस बिल्कुल नहीं होना था। The British government was trying to greatly suppress the movement. British government ने इस मूवमेंट को पूरी तरह से दबाने की कोशिश की, but the people protested unarmed. लेकिन लोगों ने बिल्कुल सामना इसका किया और due to this the Indian people became fearless. और इसकी वजह से इंडियन लोग जो थे बिल्कुल फियरलेस, निर्भय होकर इस आंदोलन में उतरे। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन भी आपको आ सकता है कि features of civil disobedience movement क्या थे। नेक्स्ट अभी हम यहाँ पे देखेंगे कि जो बापू गेनू का सेक्रीफाइस था वो बहुत इंस्पिरेशन था हमारे नेशनल मूवमेंट के लिए। अब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या थी वो हम देखेंगे। In the opinion of British Prime Minister Ramsay MacDonald, while the civil disobedience movement was going on, the constitutional issues regarding India should be thought over. For this purpose, he organized a conference at London, and this conference is known as Round Table Conference. In the period between 1930 to 1932, uh, three round tables conferences were organized. तो अब इंडिया के पर ये ब्रिटिशर्स काम तो कर रहे थे, मतलब, अ, शासन तो कर रहे थे, तो हमारे देश के सिविल डिसोबीडियंस को ध्यान में रखते हुए हमारे जो कुछ संवैधानिक इशू थे उनके बारे में एक, अ, अ, कॉन्फ्रेंस मतलब उन्होंने अरेंज की ब्रिटिशर्स ने, कहाँ पर, लंदन में। और इस कॉन्फ्रेंस को राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस का नाम दिया गया। 1930 से लेकर 32 के बीच में 3 राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई। तो फर्स्ट राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस क्या थी? राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस मीन्स एक टेबल, जो राउंड टेबल है उसमें, उम, जो भी अधिकारी, जो भी इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, ब्रिटिशर्स रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, वो मिलकर कॉन्फ्रेंस करेंगे और इंडिया के कॉन्स्टिट्यूशन के लिए काम करेंगे।
अब Ramsay MacDonald was the chairman of the round table conference. इसके चेयरमैन था रैमसे मैकडोनल्ड, ब्रिटिश अधिकारी। Representatives of England and India participated in the conference. तो इंडिया के रिप्रेजेंटेटिव और इंग्लैंड के रिप्रेजेंटेटिव्स में भाग लेने वाले थे। This included doctor Baba Saheb Ambedkar, sir Tej Bahadur Sapru, barrister Jinnah etcetera. In the conference there were discussions on the various topics such as responsible government at central level. तो यह इस जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी उसमें हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव थे उसमें doctor Baba Saheb Ambedkar, sir Tej Bahadur Sapru, barrister Jinnah included थे। और जो भी टॉपिक्स थे कि सेंट्रल गवर्नमेंट, सेंट्रल लेवल पे गवर्नमेंट किस तरह से काम करेगी, यह डिसाइड होना था कि जब जो भी फेडरल स्टेट इन इंडिया जो है, मतलब हमारे जो देश में किस तरह की गवर्नमेंट किस तरह का काम करेगी, यह सब इसमें डिस्कशन होना था। तो representatives of different political parties in India and rulers of princely states participated in the conference. तो हमारे इंडिया के जो भी पॉलिटिकल पार्टीज थी उसके जो रिप्रेजेंटेटिव थे वह लोग और प्रिंसली स्टेट्स मतलब उस समय कुछ राजाओं के शासन थे तो उनके रिप्रेजेंटेटिव ये सब भाग लेने वाले थे। However the Indian National Congress did not participate in it. The Indian National Congress was a body that represented the country. उस समय हमारी बॉडी को, हमारी जो कंट्री को रिप्रेजेंट कर रही थी वह थी इंडियन नेशनल कांग्रेस, और इसने उस कॉन्फ्रेंस में भाग नहीं लिया। Without its participation the deliberation in the round table conference were indeed meaningless. तो जब कांग्रेस की रिप्रेजेंटेटिव्स उसमें गए ही नहीं तो वह जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वह मीनिंगलेस मानी गई। गांधी इरविन पैक्ट क्या था? The British Prime Minister expressed his hope of participation of Indian National Congress in the second round table conference. तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जो थे उन्होंने एक होप रखी कि भाई इंडियन नेशनल कांग्रेस जो है वो सेकेंड राउंड टेबल में जरूर आएगी। In view of the appeal made by the Prime Minister, the Viceroy released Mahatma Gandhi and other leaders from the prison. उस समय महात्मा गांधी जेल में बंद थे, तो इस राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में भाग लेने के हिसाब से महात्मा गांधी को जेल में से छोड़ा गया। किसने छोड़ा? तो जो उस समय के वायसराय थे। तो thus a conducive atmosphere was created for the Congress to discuss the issues freely. तो एक एटमॉस्फेयर बनाया गया कि फ्रीली डिस्कशन हो, इसलिए महात्मा गांधी को भी छोड़ा गया। A pact was signed between Mahatma Gandhi and Viceroy Irwin. उस समय वाइसराय इरविन थे जो था, जो हमारे कंट्री का वाइसराय माना जाता था। तो उनके बीच में एक साइन हुआ, एक पैक्ट बना जिसे गांधी इरविन पैक्ट के नाम से जाना जाता है। According to this pact, the British government assured that the system of responsible government would be added in the proposed constitution.
Of India. Consequently, Indian National Congress withdrew the civil disobedience movement and agreed to attend the Round Table Conference. तो उसमें आ, मतलब उन्होंने ऐसा सोचा कि ठीक है इंडिया के लिए आ, जो भी उसके हित में होगा वैसा कुछ हम काम करेंगे। लेकिन परिणाम क्या हुआ कि इंडियन नेशनल कांग्रेस जो थी उन्होंने उसके लिए उस क्या करना चाहिए कि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने ये जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है उसको ख़त्म करना चाहिए, निकाल देना चाहिए। तो ऐसा किसका बोलना था? ब्रिटिशर्स का बोलना था। क्या था कि ठीक है इंडिया के इन मतलब इंडिया के हित में काम किया जाएगा और जो है सभी समझौता एक साथ होगा और इंडिया मतलब भारत के हित में भी काम होगा। लेकिन इसके लिए ये जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है उसको ख़त्म करना पड़ेगा। तो यह भी इस टेबल में मतलब इस कॉन्फ्रेंस में यह भी मान मतलब नहीं, माना नहीं गया। तो सेकेंड राउंड टेबल फिर होती है कॉन्फ्रेंस में क्या होता है कि in 1931 the second round table conference was organised. Mahatma Gandhi attended this conference as a representative of the Indian National Congress. तो फिर उन लोगों का पैक्ट साइन होने के बाद सेकेंड जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती है उसमें महात्मा गांधी उस के अपने इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है नेशनल कांग्रेस के वह बनकर जाते हैं। Along with the Indian National Congress representatives of various caste and communities, political parties as well as princely states were invited. तो इस समय में और भी रिप्रेजेंटेटिव्स कांग्रेस के, प्रिंसली स्टेट के और कुछ कास्ट और कम्युनिटीज़ के लोगों को भी इसमें इनवाइट किया जाता है। The government put forth the issue of minorities in the round table conference. तो there were differences regarding this issue and also regarding the nature of the prospective federal constitution. Gandhiji tried to bring unanimity in the opinion but was unsuccessful. Finally, Gandhiji became disappointed and returned back to India. तो उसमें क्या होता है कि गवर्नमेंट जो रहती है ये यह इशू माइनॉरिटीज़ का उसमें उठाया जाता है, दलितों का जो इशू है वो उठाया जाता है, जिसकी वजह से गांधी जी नहीं चाहते थे कि हमारे देश में जातिवाद हो या फिर दलितों के लिए अलग से कुछ हो और मतलब कानून बने या फिर उन्हें अलग रखा जाए, ऐसा कुछ भी गांधी जी नहीं चाहते थे, क्योंकि उनके अनुसार सभी लोग हमारे देश के एक ही हैं, ऐसा उनका मत था। तो उसमें कुछ ओपिनियन सबके अलग-अलग हो जाते हैं, जिसकी वजह से गांधी जी यह यह जो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस है वह असफल होती है और गांधी जी फिर डिसअपॉइंट होकर फिर से इंडिया आ जाते हैं। पूना पैक्ट क्या था? तो doctor Baba Saheb Ambedkar represented the Dalits in the round table conference. तो जब राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होती अरेंज की गई थी तो उसमें डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर थे, वह दलित लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे थे। He demanded separate electorates for the Dalits. उन्होंने डिमांड की थी कि मतदान संघ जो है या मतदान के लिए जो केंद्र हैं वह दलितों के लिए अलग से बनाए जाएं।
ऐसा उन्होंने सेकेंड राउंड टेबल में कहा। तो the British Prime Minister Ramsay MacDonald declared communal awards. According to it Dalits were given separate electorates. Gandhi ji went on fast unto death at Yerwada jail protesting against the granting of separate electorate on the basis of caste. तो जब बाबा साहेब अंबेडकर की इस मांग को अंग्रेज मानने के लिए तैयार हो गए, क्योंकि अंग्रेज तो चाहते ही थे कि जातिवाद हो और इनमें फूट पड़े, तो महात्मा गांधी को यह बहुत ख़राब लग रहा था, इसलिए वो यरवड़ा जेल में आमरण अनशन के लिए पहुँच जाते हैं, क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि कास्ट क्रीड के वजह से हमारा देश और भी पिछड़ा हो जाए, इसलिए वह वहाँ जाकर आमरण अनशन, जिसे हम बोलते हैं कि पूरी तरह से भूखे रहकर अनशन करते हैं यरवड़ा जेल में। तो the leaders of Indian National Congress requested Doctor Baba Saheb Ambedkar to reconsider the demand for separate electorates, keeping in mind the interest of the nation. Doctor Ambedkar was ready to accept this request. तो फिर जो भी नेशनल कांग्रेस के अंदर रिप्रेजेंटेटिव रहते हैं वो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज़ आप इस तरह का माहौल अभी ना क्रिएट करें कि जिसकी वजह से दलित जो हैं उनको अलग से देखा जाए और हमारे देश में फिर से कास्ट क्रीड की वजह से फिर से कोई नया बखेड़ा खड़ा हो जाए जिसका फ़ायदा अंग्रेज उठाएँ। तो फिर डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इस बात को मान लेते हैं और फिर वह यह रिक्वेस्ट जो होती है उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। 1932 Mahatma Gandhi and Doctor Baba Saheb Ambedkar sign the famous Poona Pact और इस तरह से एक पूना पैक्ट साइन किया जाता है जो महात्मा गांधी और डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के बीच में होता है। According to this pact separate electorates for Dalit was cancelled and provision for reserved seats was made. तो उसमें कंसिडर किया जाता है कि ठीक है, दलित लोगों के लिए कोई अलग इलेक्टोरेट्स नहीं बनाया जाएगा, लेकिन एक प्रोविज़न किया जाएगा जहां इनकी सीट्स रिजर्व होंगी। आता है third round table conference in November 1932। Third round table conference was organised in England. The Indian National Congress boycotted the conference, thus this conference proved to be futile. और थर्ड राउंड टेबल भी जो ऑर्गेनाइज होती है इंग्लैंड में, उसको भी इंडियन नेशनल कांग्रेस बाइकॉट करती है, जिसकी वजह से वो भी फ्यूटाइल मतलब वो भी मीनिंगलेस हो जाती है। Second phase of civil disobedience movement. Gandhi ji return to India from the second round table conference with a dejected mind. अब Gandhi ji second round table के लिए लंदन गए थे, वहाँ से वह एकदम डिजेक्टेड माइंड से, मतलब उन्हें आ, कुछ भी समझौता नहीं करना था क्योंकि समझौता करने लायक कोई कंडीशंस नहीं थी, तो वहाँ से लौटते हैं। He decided to restart the civil disobedience movement और वह डिसाइड करते हैं कि फिर से हम सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को स्टार्ट करेंगे। गांधी जी वॉज इमीडिएटली अरेस्टेड और जब वो ऐसा करना शुरू करते हैं तभी उन्हें अरेस्ट कर लिया जाता है। Hence there was discontent among the people, इसकी वजह से लोग बहुत असंतुष्ट हो जाते हैं। Government responded to this movement by using inhuman oppressive methods and there was strangling of the civic rights everywhere. The Indian National Congress and its associated institutions were declared illegal. तो गवर्नमेंट एक नई चाल चलती है, वो क्या करती है कि बहुत सारी जो ये, ये जो भी आंदोलन के जो पॉलिसीज़ बनाई गई थी उन्हें इलीगल डिक्लेयर कर देती है और इंडियन नेशनल कांग्रेस और उसके एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशंस को भी इलीगल डिक्लेयर करती है और restrictions were levied on the national newspaper and literature. और जो भी ने, हमारे नेशनल न्यूज़पेपर्स वगैरह थे, लिटरेचर थे, उनके ऊपर भी आ, लगाम मतलब उनके ऊपर भी बंदी ला देती है, जिसकी वजह से finally in April 1934 Gandhi ji withdrew the movement and the historic phase of civil disobedience movement came to an end. और उसकी वजह से गांधी जी फिर फाइनली 1934 में उस मूवमेंट को, उस आंदोलन को वापस ले लेते हैं और फिर ये जो फेज़ है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का वह ख़त्म हो जाता है। तो यह था आपका लेसन और नेक्स्ट इसमें मैं आपको उसके क्वेश्चन आंसर्स दूँगी। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा इन लेसन्स को शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching it.